Good morning friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं unconditional love. Before to start any story मैं बता देती हूँ मेरी थोड़ी सी हेल्थ ख़राब है। uh, मुझे कोल्ड एंड कफ को ज़्यादा हो चुका है तो मेरे थ्रोट पे थोड़ा सा इन्फेक्शन चल रहा है, तो शायद उतना एनर्जेटिक वे या शायद उतना वॉइस मेरी क्लियर नहीं आए, पर प्लीज़ गाइस एडजस्ट कर लेना, थोड़ा सा थ्रोट इन्फेक्शन हो गया है। तो बैक टू द स्टोरी. तो हम यहाँ पर थे कि जहाँ पर Riddhi को लेकर एथन एक साइड में जाता है और वो इंडियन कल्चर के बारे में बात करने लग जाता है। पहले तो Riddhi को थोड़ा अनकंफर्टेबल लगता है, उसे समझ में नहीं आता है कि क्या चीज़ें चल रही है, पर फिर भी उसका वो उसको हैंडल करती है क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि वो नई कंट्री में है और अगर कोई आपकी कंट्री के बारे में जानने की कोशिश कर रहा है और आपको अच्छे से आपसे बात कर रहा है तो आपको भी उसके साथ वैसी का चलना चाहिए। और वैसे भी हमारे इंडियन का कल्चर अतिथि देवो भव, तो अगर आपसे कोई आपके कल्चर के बारे में पूछ रहा है तो आप उसके साथ अच्छे से रहो। तो पार्टी वैसी चल रही रहती है। दूसरी तरफ जो हमारी जिया रहती है, जिया काफ़ी अच्छे से डांस कर रही रहती है kaira के साथ, मिया के साथ और साथ ही साथ रश्मि के साथ। जो रश्मि रहती है वो एकदम से आके क्लोज आके जिया को टच कर रही रहती है। जिया को वैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है क्योंकि जिया उसकी गर्लफ्रेंड रहती है, लेकिन मिया को थोड़ा सा अजीब सा लगने लगता है। मिया थोड़ा सा साइड में जाती है और वो एकदम से बातों बातों में kaira से पूछती है, what is that is happening. तो वो पूछती है कि हेलो क्या बोल रहे हो आप, सुनाई नहीं दे रहा है मुझे। तो वो पूछती है ये क्या चल रहा है, तो कहती है ओ ये गर्लफ्रेंड्स हैं। तो ओके ओके, तो शी इज़ इनसिक्योर्ड। तो kaira कहती सॉरी मुझे सुनाई नहीं दे रहा है, या पार्टी का शोर बहुत ज़्यादा है। तो कहती ओके ओके। तो वो क्या करती है उसे साइड में लेकर आके बोलती है कि क्या ये लोग couple है? तो कहती कि हाँ couple है। तो क्या इनकी गर्लफ्रेंड इनसिक्योर फील कर रही है ये वाली? तो, तो कहती है रश्मि मैम, वो कहती है हाँ थोड़ा बहुत तो इनसिक्योर चलता ही है, मैं भी बहुत ज़्यादा इनसिक्योर्ड होती हूँ जब मेरी गर्लफ्रेंड किसी और के साथ होती है। तो तभी मैं, मैं, मिया पूछती है आपकी कौन गर्लफ्रेंड? तो कहती वो Riddhi, वो वहाँ बैठी थी ना आपके बॉयफ्रेंड के साथ। तो ये दोनों देखते हैं तो इनको Riddhi और एथन नहीं दिखते, तो कहते ये दोनों कहाँ चले गए। पर फिर इन लोगों को लगता है कि मे बी थोड़ा इधर उधर होंगे तो कोई इतना ध्यान नहीं देता है, फिर ड्रिंक करना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या करती है कि जो मिया रहती है वो अपने लिए बारटेंडर से ड्रिंक लेकर आती है और एक ऑरेंज जूस लाती है, एक ड्रिंक लेकर आती है। ऑरेंज जूस kaira के लिए रहता है क्योंकि उसको पहले से ही बताया रहता है कि वो नहीं पिए, पर वो लेती है। और जो मिया रहती है उसे हार्ड कोर ड्रग्स ये सब लेने की आदत होती है, तो जो ड्रग्स का थोड़ा सा जो ड्रग्स की कैप्सूल्स आती है वो उस में ड्रिंक में डाल के अपने लिए लेकर आती है और जैसी वो पीने वाली रहती है तो वहाँ से आ, कायरा वो ड्रिंक को ले लेती है और वो पीने लग जाती है। मिया मना भी करती है कि no no Kaira don't drink, it's not for you, Kaira please don't drink, it's not for you, Kaira Kaira. तभी कायरा सुनती नहीं है और वो ड्रिंक कर लेती है। फिर जो ड्रिंक करने के बाद वो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाती है, उससे उससे होता नहीं है क्योंकि जो ड्रग्स का डोज रहता है मिया के लिए तो नॉर्मल रहता है बिकॉज वो हर बार कर चुकी रहती है, बट कायरा के लिए वो ड्रग्स का डोज बहुत हाई लेवल का होता है, जैसे कि उसकी बॉडी भी अफेक्ट हो जाए। तो थोड़ी देर में जो जो मिया रहती है वो जाती है रश्मि के पास और रश्मि को बोलती है your friend, your friend is it's not well, your friend is not well. तो जो रश्मि रहती है वो नहीं सुन रही रहती है। तभी जिया का वो एकदम से फेस अपनी तरफ लाती है, तो जिया बोलती है या मिया व्हाट्स हैपन, तो वो बोलती है कि your friend is not well. Actually जो रश्मि और जो जिया रहते वो बहुत couple डांस कर रहे थे एक दूसरे से चिपकते हुए, जैसे कि इस माहौल में ये तो ओपनली रहता है, इंडिया में भले वो लोग ऐसे ओपनली डांस नहीं कर पाए पर यहाँ पे बहुत ओपनली डांस कर रहे रहते तो उनका ध्यान नहीं रहता है। जैसे ही वो टर्न होते तो वहाँ से कायरा गायब हो चुकी रहती है। अब सबको बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है कि कायरा कहाँ चली गई, कायरा कहाँ चली गई, तो सबके सब इधर उधर ढूँढने लगते और Riddhi का भी पता नहीं रहता ना एथन का पता रहता है। मिया बहुत अच्छी गर्ल रहती है, she was a very supportive. अगर मिया वहाँ से जाती नहीं है, वो सिचुएशन को टैकल करने के लिए वहाँ खड़ी रहती है। वो बहुत बार बोलती है कि प्लीज़ हेल्प फाइंड, तो ये लोग एक दूसरे से पूछने लगते हैं the girl you have seen, black dress girl, long long hair, she having a long hair, she was a riding from one place to another, can you just tell me, आप मुझे बताओगे कि वो कहाँ पर है। तो यहाँ पे जिया भी पूछ ही रहती है, पूछ रहती है। जैसे पूछते पूछते रश्मि बोलते हैं कि पहले ये बताओ Riddhi कहाँ है, अगर Riddhi है तो Riddhi को पता होगा कि कायरा किस टाइप का सोचती है, क्योंकि Riddhi ही उसको हैंडल करती है हर टाइम। तो तभी वहाँ से मिया पूछती है Riddhi, हाँ पहले पर पहले Riddhi को ढूंढेंगे या पहले मिया पहले कायरा को ढूंढेंगे। तो रश्मि बोलती है कि आप लोग कायरा को ढूंढो, मैं Riddhi को ढूंढती हूँ। तो यहाँ से जो Riddhi को ढूँढने के लिए लोग निकल जाते हैं। तो वो पूछती है कि वेट वेट वेट, मैं अब मेरे बॉयफ्रेंड को कॉल करती हूँ, उसके साथ भी हो सकती है Riddhi. तो जिया कहती है ओ आपका दिमाग भी चलता है काफ़ी अच्छे से। तो ये जो वर्ड होता है।
वो एकदम से हिंदी में बोल देती है, लेकिन मिया ये सुन नहीं पाती, या तो ये बोलो उसे इतनी समझ में नहीं आती है। तो वो पूछती है क्या बोला जी आपने? मैंने कहा you are intelligent, you know how to find your, uh, Riddhi, तो आप बहुत इंटेलिजेंट हो, जिया ऐसे लाउड वॉइस में बोलती है। तो तभी वो कहती है thank you thank you, just one minute I am going to call. और वो वहाँ जाती है, कॉल करती है, पर कॉल कर रही रहती है तो इतना साउंड रहता है कि उन्हीं को ही, अ, समझ में नहीं आता। तो ये लोग बात करने के लिए ये लोग खुद भी, अ, बालकनी के वहाँ साइड में जाते हैं। तो जैसे ही वहाँ जाते हैं तो ये दोनों ने वही मिलते हैं। तो Riddhi बोलती है कि क्या हो गया है, एवरीथिंग is okay. तो रश्मि आके बोलती कि तुझे बोला था ना तू वहीं पर बैठ, तू कहाँ चली जाती है, तुझे समझ में नहीं आता है क्या यार, हम लोग फॉरेन कंट्री में हैं, यहाँ नहीं है, इंडिया नहीं है। तो Riddhi कहती है ओके ओके शांत हो जा, पर हुआ क्या है, इतना पैनिक क्यों हो रही है? तो कहती पैनिक होने वाली बात है ना, kaira कहाँ चली गई है पता नहीं। तो Riddhi को भी टेंशन हो जाती है। तो Riddhi बोलती मैंने कहा था ना कि kaira को साथ में लेकर घूमना। तो कहती यार वो हमारे साथ ही डांस कर रही थी। फिर मिया कहती है वो एक्चुअली इट्स माय फॉल्ट। तो तभी एथन बोलता है what happened baby, what you did it, there is a something is big issue. तो वो बोलती है कि no no nothing is big issue, actually I, I don't know what to say, I just bring a drink for myself and she taken my drink. तो Riddhi पूछती है आपने अपने लिए जो ड्रिंक लाए थे उसमें कुछ मिला था क्या? तो मिया कहती है हाँ एक्चुअली वो थोड़ी सी उसमें ड्रग्स था। तो Riddhi की भी हालत ख़राब हो जाती है कि ड्रग्स वाला अब kaira ने पी लिया है। तो ये लोग ऐसे भागते हुए जाते और ढूँढने लगते। तो पहले तो पहले ग्रास फ्लोर पे देखते तो नहीं दिखता है, फिर आगे जाकर देखते तो कहीं नहीं दिख रही रहती है। फिर जो, अ, रहता है एक टेरेस रहता है जहाँ पे टेरेस डीजे भी, अ, रहता है, टेरेस के ऊपर भी वहाँ पे टेरेस पार्टी भी चल रही रहती है। तो वहाँ का जो एक वॉचमैन रहता है वो कहता है कि why don't you just go for the upstairs and find out the girl where be. तो, अ, ये लोग को लगता है कि हाँ चलना चाहिए। तो now the team is divided कि सब अलग-अलग तरीके से चले जाते। अ, कुछ लोग, अब ये लोग रहते टोटल फाइव लोग रहते। तो जो एथन रहता है वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ ढूँढने जाता है ग्राउंड फ्लोर पर। जो kaira, अ, जो kaira को ढूँढने के लिए जिया और रश्मि जाते हैं, मीन्स यहीं पर सब जगह, अ, यही फर्स्ट जिस फ्लोर पे पार्टी चल रही रहती है उसके हर एक एक फ्लोर के, अ, एरियाज में ढूंढते हैं। और जो, अ, Riddhi रहती है वो अपस्टेयर जाती है कि ऊपर पार्टी चल रही रहती है तो वहाँ पर तो सब, अ, शैटर्ड हो चुके रहते हैं और एक दूसरे को ढूंढ रहे रहते हैं। जब ढूंढते ढूंढते वो ऊपर जाती है तो वहाँ पर भी उसे kaira नहीं दिखती है। वो काफ़ी ज़्यादा फाइंड आउट करती है, लेकिन वो जो ऊपर की पार्टी रहती है वो पूल पार्टी चल रही रहती है। और उस पूल पार्टी में, अ, you know short dresses रहती है, सब बहुत अलग अलग टाइप के स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहने रहते हैं और सबका अलग चल रहा रहता है। तो थोड़ा सा Riddhi अनकंफर्टेबल फील करती है क्योंकि वो जिस कल्चर से थी और ये कल्चर टोटली डिफरेंट था। ऐसा नहीं है कि वो ऑकवर्ड या बैकवर्ड टाइप फील कर रही थी, बट उसे थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा था। तो वो वहाँ से जाती है, तभी वो एक गर्ल से वहाँ से टकरा जाती है और टकरा के वो गर्ल बोलती है, ओह are you from India? तो वो बोलती है यस, what? कहती है इंडिया में ही इतने ज़्यादा कपड़े पहने जाते हैं, तो देख के पता चलता है, चलो आओ तुम्हें पार्टी का एंजॉय कराते, कम कम कम। वो लड़की उसे जानती नहीं थी पर वो ज़बरदस्ती खींच कर ले गई। तो पहले तो Riddhi ने उसे बोला कि देखिए मैं गलती से यहाँ आ गई हूँ, मैं डाउन फ्लोर वाली पार्टी के लिए आई थी, यहाँ पर नहीं, मेरी फ्रेंड मुझे मिल नहीं रही है। तो ये लोग बोलते हैं कि नो नो अभी आप आए हो, आप यहाँ करो। तो ज़बरदस्ती मतलब ऐसे लेकर जा रहे रहते, तभी वो एकदम से हाथ छुड़ाती है और बोलती है कि जस्ट वेट, मैं पानी पी लेती हूँ। और पानी के बहाने वहाँ से Riddhi भागती है। Riddhi को तो एकदम से ऐसा लग रहा था कि कहाँ फंस गई हूँ मैं, कहाँ चली गई हूँ, क्या चल रहा है मेरे साथ, मतलब मेरी अच्छी खासी लाइफस्टाइल की तो पूरी बैंड बज चुकी है, मीन्स ये क्या चल रहा है। तो यहाँ से Riddhi एकदम से भागती है और भागते हुए जाती है। तभी वहाँ से उसे रश्मि और जिया मिलते, कहते क्या हो गया तुझे, इतना क्यों तू हाइपर हो रही है, हालत क्या ख़राब हुई? तो कहती वो यार ऊपर ऊपर पूल पार्टी चल रही है, मुझे भी। तो सबके सब वहाँ से जाते। फिर कहता है कोई बात नहीं है, चल बाद में देखते, पहले यहाँ देखते कि kaira कहाँ पर है। kaira को सब ढूँढने के लिए इधर उधर हो रहे रहते, बहुत ज़्यादा ढूंढते, तब जाके ईथन और मिया को kaira ग्राउंड फ्लोर पे दिखती रहती है। वो वहाँ पर एक जगह पर बैठी रहती है और उसकी ना थोड़ी सी हालत ख़राब हो रही रहती है। तो जैसे ही वो लोग वहाँ पर जाकर देखते हैं, उन्हें काफ़ी ज़्यादा दूर पे kaira बैठी हुई दिखती है और अजीब से, लेकिन वहाँ पर बैठने के साथ साथ उसको आजू बाजू एथन को दो तीन बॉयज़ दिखते हैं जो एक्चुअली कनाडा के रेसिडेंशियल्स रहते हैं। तो वो कैनेडियंस रहते हैं और वो वहीं पर खड़े हुए रहते हैं और kaira को you know घूर रहे रहते हैं और कहीं ना कहीं उसमें से एक लड़का उसे थोड़ा सा टच भी कर रहा रहता है। एथन जैसे ये देखता है उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो अपना आपा खोलकर एकदम से जाके बोलता है, hey don't touch my friend, don't touch my friend, she is my friend. तो वहाँ से दूसरा जो कैनेडियन लड़का रहता है वो कहता है, ए it's your friend but your friend is interested in with me, she is talking to with me right now, so stay away.
तो कहता है कि इथन वहीं पे तुरंत खड़े होके बोलता है कि जाओ मियाँ इसके फ्रेंड्स को बुला के लाओ और उनको बोलो कि वो इस लड़की को लेके जाएंगे। तो मियाँ यहाँ से भागती है और जाते जाते पहले तो ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे जाती है, रश्मि और जिया को ढूंढती है और Riddhi वहाँ पे उन्हें मिल जाती है। वो कहती है कि तुम्हारी फ्रेंड मिल गई है, नीचे है। तो ये लोग भागते हुए सब आते हैं। तो जो kaira रहती है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी रहती है, उसको थोड़ा सा हालत ख़राब हो जाती है। तभी जो Riddhi आगे आती है फ्रंट पे और वो एकदम से टच करने वाली रहती है। तभी वहाँ का कैनेडियन बॉय कहता है who are you, why you are touching that girl. तो Riddhi ऐसे बोलती है listen, she is my friend, I know her and we all are her friend, so she is just a drunk and I'm going to find out her, so please let me just take care of my friend. तो तभी वहाँ से कहेगा oh how could I consider she is your friend, now she is with me and with my friend, we are going to take her for a long drive and enjoy a lot, so stay away. तभी इथन कहता है कि तुम अपनी हद पार कर रहे हो, यहाँ पर फालतू का मत बोलो। तो तभी वो बोलता है कि Riddhi की तरफ बोलता है अपनी फ्रेंड को लेके साइड में जाओ, मैं इनको हैंडल करता हूँ। मिया कहती है कि no Ethan, you can't handle lots of boys alone. तो कहती है Mia just relax, I will talk to him and a man to man talking, फिर मैं उन्हें बताता हूँ, तुम इनको लेके जाओ। तो जो Riddhi रहती है वो एकदम से हाथ पकड़ती है kaira का और उसे अपनी तरफ पुल करती है, उसे हग करते हुए साइड में लेके जाती है। तभी वहाँ जो कैनेडियन बॉय रहता है वो रोकने आता है, तुम लेके जाओ इनको। फिर वही बॉय एकदम से खड़ा होके बोलता है कि listen dude, she is my friend and I am from South Africa, so we are your just a guest, so please respect your guest. She is from India, don't do this type of thing. We come from other country to your country, and it's your country culture will represent that you are not respecting the other country's person. So please do respect us. And she is nice girl. If, if she wants to with you, you just take, but she is not in a conscious mind. If she is in a conscious mind, then she wants to go on a ride, have a fun with you. You all of them having a full right to do it. But right now, my friend, she is unconscious. She is not in her stage of mind. And in that way, if you take your take her for a long drive, so it's just, I mean, you are just taking the advantages of her unconscious mind. You are, uh, just a misusing of her.
So please try to understand. For her willingness, she is ready to do. No one can say anything to you. But right now, if you are just taking her and without of her own permission, you just forcing her, molesting her, harassing her. So please friend, if you understand, that was a good way. तो जो एथन रहता है वो काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश करता है, वो समझाता है उसे काफ़ी अच्छे से कि जिस तरीके से अगर तुम वो लड़की को लेकर जा रहे हो, अगर वो अपने खुद के कॉन्शियस माइंड में है, अगर वो होश में है तो लेकर जाओ तो अच्छी बात है ना कि वो तुम्हारे साथ खुद जाना चाहेगी, तो तुम किसी का एडवांटेजेस नहीं ले रहे हो। पर अगर वही लड़की बेहोश है, उसको खुद होश ही नहीं है और उस बीच में तुम उसे लॉन्ग ड्राइव पे लेके जाओगे, उसके साथ मस्ती मजाक करोगे, तो आपने तो उसको हैरेस कर लिया और मोलेस्ट्रेशन कर लिया। वो काफ़ी अच्छे से एथन समझाता है और साथ ही साथ वो ये भी समझाता है कि हम अभी दूसरे दूसरे कंट्रीज से आए हैं, हमारा कल्चर अलग है और आपका कल्चर अलग है। अगर आपकी आपके यहाँ आए हैं तो आप अपने कल्चर को ध्यान में रखकर हमारे साथ अच्छे से बिहेव करिए, क्योंकि जब हम यहाँ से जाएंगे तो हम ये तो कहेंगे कि आप लोग बहुत अच्छे थे। तो वो काफ़ी अच्छे से समझाते हैं। तभी वहाँ पे जो एक दूसरा बॉय रहता है जो कैनेडियन रहता है, वो आके बोलता है dude he is right, she is an unconscious mind and we can't take the advantages of unconscious girl. So just let it be and do thank you for understanding us the qualities of our culture. Thank you. Okay, just bye bye. And I'm sorry girls, uh, we are really sorry. We are not here to hurt you and I don't want कि you will just face all the rest of the problems. If you need any help, I'm there. I'm just giving you my card. तो वो विजिटिंग कार्ड दे देता है और इथन को thank you बोलते हैं। Ethan just it's a very good way कि you just you just told us कि आपने काफ़ी अच्छे से हमें चीज़ें समझाई। तो जैसे ही वहाँ से चले जाती है तो kaira की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने लग जाती है। मिया बहुत ज़्यादा खुश होती है कि उसके बॉयफ्रेंड ने बिना कुछ फाइट करे इतने अच्छे से सब लोगों को टैकल किया। यहाँ पर इम्प्रेस तो कहीं ना कहीं Riddhi भी हो चुकी थी, क्योंकि उसने बहुत लॉजिकली वे में बात करके उन्हें समझाया और अपनी चीज़ों को कन्वे करने की काफ़ी अच्छे से कोशिश करी। ऐसा नहीं था कि उसने फ़ाइट करा वगैरह, तो कहीं ना कहीं एक इम्प्रेस्ड वो भी बहुत अच्छे से हो चुकी थी। तो Riddhi काफ़ी ज़्यादा एथन के इन सब चीज़ों से इम्प्रेस्ड होती है और उसे काफ़ी अच्छा लगता है। सारे फ्रेंड्स भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं और उन्हें जिस तरीके से उसका वे ऑफ कल्चर लगता है वो काफ़ी समझदार लड़का दिखता है। इस चीज़ में वो पार्टी में काफ़ी होता है। थोड़ी टाइम के बाद जो मिया कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि इसको डॉक्टर के पास लेके जाना ज़्यादा सही है, क्योंकि ये जो इसने ड्रिंक पी है वो थोड़ा हैवी डोज का है एंड I think कि वो अकेले हैंडल नहीं कर पाएगी। So if you don't mind हमें लेके जाना चाहिए। तभी यहाँ से Riddhi कहती कि प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम जब वहाँ जाएँगे तो फिर ड्रग्स का रिपोर्ट वगैरह कराना मीन्स थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, और हम लोग तो इंडिया से है, हम फालतू का चीज़ों में फंस जाएँगे, मीन्स हमारा तो कुछ एक दूसरे से बात ही नहीं हो पाएगी, और, और अ, कुछ हो गया तो मतलब काफ़ी ज़्यादा जो डरी हुई रहती है, अ, कई हद तक तो बहुत ज़्यादा Riddhi डर चुकी रहती है, क्योंकि अ, बोलते हैं ना गॉड फादर का हाथ नहीं होता है कि अगर कुछ भी करो तो प्रॉब्लम हो जाए तो हैंडल कर ले। तभी वहाँ से इथन कहता है do no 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 don't worry Riddhi, सब कुछ ठीक हो जाएगा, वेट वेट, मैं मेरा दोस्त है डॉक्टर, वो, वो आपसे ये कर लेगा, पर कुछ होगा नहीं इशू, आप, आप don't worry, I, I, I tackle that. तो इथन अपने दोस्त को फ़ोन लगाता है और उसे बोलता है कि मैं इस क्लिनिक पे आ रहा हूँ, तो अब बात करते। तो इथन अपने, अ, मतलब सबको लेकर हुए जाता है। तो वहाँ से ये लोग कैब बुक करते हैं, कैब से ये लोग जाते हैं। जैसे ही वहाँ जाते हैं तो उसका दोस्त बोलता है कि हे बडी हाउस यू, तो कहता है ए I am good and I need your just one help, can you just talk to her about the you know she taken her drugs and something is happened. तो तभी Riddhi कहती है no, my girlfriend don't take her drugs, suddenly it was a, just a replacing of the drinks. She want orange juice but she drink a some other juice. This is just a basic concept which happened. Uh, Kaira बहुत, kaira की कंडीशन को ध्यान में रखकर बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो चुकी। तो डॉक्टर सबसे पहले क्या करता है कि जो भी उसने लिया है वो सब थ्रो आउट करने के लिए वो उसे वो, अ, दवाइयाँ देता है जिससे उसको वॉमिटिंग हो। तो पहले तो थोड़ी देर तक तो कुछ भी रिएक्शन उसकी बॉडी पे नहीं दिखता है, तो सब बहुत ज़्यादा वरिड होते हैं कि ना वो कॉन्शियस माइंड में आती है ना कुछ हो रहा रहता है। तो तभी, अ, जो उसका जो दोस्त रहता है डॉक्टर इथन का, वो मिया को पूछता है which type of drugs you just used it.
तो वो कहती है कि, अ, मैंने इस, मतलब वो एक ब्रांड बताती है और वो बोलती है यहाँ का ड्रग्स लिया था। तो डॉक्टर कहता है कि वो that was a very very heavy dose, क्योंकि जो इंसान ड्रग्स लेता ही नहीं है उसको सडनली से आप हैवी डोज दोगे तो उसकी तो हालत वैसे ही ख़राब होनी थी।
तो वहाँ से, अ, बोलता है कि ठीक है, मैं इनको मेडिसिन्स दी है मैंने, देखते कितना टाइम लगता है। तो थोड़ी देर में मेडिसिन देने के बाद असर होता है और kaira को बहुत वॉमिटिंग होना स्टार्ट हो जाती है। तो Riddhi जाती है वॉमिटिंग के वॉशरूम में जाती है, उसे बहुत टैप करती है उसकी बैक को और कम से कम ये जो वॉमिटिंग्स होती है ये एट टू नाइन वॉमिटिंग्स होती है जिसकी वजह से कायरा की बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है। पर वो वॉमिटिंग्स होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि ड्रग्स का इफेक्ट कई हद तक वॉमिटिंग के थ्रू हो जाता है। जब वो बहुत ज़्यादा you know बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाती है, जब उसके पूरा चीज़ें हो जाती है तो फिर वहाँ से जो पर्सन रहता है वो उन्हें एक प्रॉपर इंजेक्शन देता है और थोड़ा से जो मल्टीविटामिन्स की जो अ, बोल सकते हैं कि अ, जो ग्लूकोज के साथ मल्टीविटामिन्स का देकर थोड़ी टाइम के लिए लगा देते। तो जो एथन रहता है वो उनको काफ़ी ज़्यादा thank you बोलता है क्योंकि उसके दोस्त ने ये अगर ड्रग्स वाली चीज़ें अगर पता चलती है तो पुलिस केस होना या ये सब होने होने वाला रहता है, बट वो हैंडल कर देते। तो यहाँ से Riddhi काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड होती है एथन के हर एक बिहेवियर से और जो मिया रहती है वो भी बहुत हेल्पफुल नेचर की रहती है, बहुत ज़्यादा हेल्प करती है हर एक चीज़ पे। तो मिया तो काफ़ी अच्छी दोस्त जिया की बन चुकी थी, तो जिया उसे बोलती है thank you for helping all the thing. तो मिया कहती है जिया है thank you मत बोलो, कहीं ना कहीं गलती मेरी है, अगर मैंने वो ड्रिंक कायरा के से पहले ले लेती तो शायद ये सब इशू नहीं होता और I am really sorry, कहीं ना कहीं आप सब मेरी वजह से इतने सारी प्रॉब्लम में फंसे हो, अगर आपको अगर मैं ये नहीं होने देती तो ये शायद प्रॉब्लम्स नहीं आती। तभी रश्मि मिया के कंधे पे हाथ रख के बोलती है कि क्या ये बात सच है कि कहीं ना कहीं आप अगर वो ड्रिंक ले लेती तो नहीं होती ये इशू, पर ड्रिंक लेने के बाद भी इतने टाइम तक हर एक प्रॉब्लम में आपने हमारा साथ दिया, बहुत बड़ी बात है। हम आपको तो जानते तक नहीं हैं, हमें तो पता भी नहीं है, पर फिर भी आपने खुद आकर हमारी मदद करी है, इससे बड़ी हेल्पफुल की नेचर की क्या बात है। और गलती तो सबसे होती है, चाहे आप हो या कायरा हो या हम सब हो, पर अपनी गलती को सुधारने के लिए आप हमारे साथ रहें, यही बहुत है। Thank you, thank you so much Mia. And मैं थोड़ा सा सॉरी बोलना चाहती हूँ कि मैंने आपके साथ अगर कुछ मिसबिहेव किया हो, क्योंकि मैं इनके लिए बहुत ज़्यादा पॉजेसिव हूँ। जिया इज़ माय गर्लफ्रेंड और मैं इनके लिए बहुत ज़्यादा पॉजेसिव हूँ, इस वजह से ना मुझे अच्छा नहीं लगता है कि कोई इनके करीब आता है। तो अगर उस सिचुएशन में मैंने आपको हर्ट किया हो तो I am really sorry. तभी मिया कहती no no it's okay fine, I I can understand when you love someone हम उनके लिए थोड़े पॉजेसिव होते ही हैं, तो इतना तो चलता है, ऐसा कुछ नहीं है। एथन बोलता है कि कायरा की थोड़ी सी हेल्थ ठीक नहीं है तो हम यहाँ पर थोड़ी देर बैठते, उसके बाद जब ये पूरी दवाइयाँ ख़त्म हो जाएगी देन हम उन्हें होटल पे लेते हुए जाएंगे। तो ये बात पे ये लोग बैठे रहते हैं काफ़ी देर तक, फिर एक दूसरे से बातें काफ़ी करते हैं। जो इथन रहता है वो सिर्फ और सिर्फ जो Riddhi को ऑब्जर्व कर रहा रहता है और जो Riddhi रहती है वो काफ़ी ज़्यादा टेंस हो चुकी रहती है क्योंकि वो kaira को इस कंडीशन में नहीं देख सकती है। इथन को यहाँ पता नहीं रहता है कि kaira जो है वो Riddhi की गर्लफ्रेंड है। Riddhi और वो दोनों सिर्फ फ्रेंड्स लगते हैं और उसे इथन को सिर्फ ये पता रहता है कि रश्मि और जिया एक दूसरे के couple है। पर मिया को अ, पता रहता है, मिया को शायद, अ, मिया नोज दैट कि, अ, क्योंकि kaira से जब बात करते टाइम उसे थोड़ा बहुत अंदाज़ा था कि Riddhi उसकी गर्लफ्रेंड है, पर वो इतना ध्यान नहीं देती है। जो मिया रहती है वो काफ़ी ज़्यादा घुल मिल चुकी रहती है, अ, जिया के साथ, रश्मि के साथ, और एक अच्छी बाउंडिंग हो गई थी। Riddhi थोड़ी सी सीवियर, अ, टाइप का उसका नेचर रहता है तो वो बहुत ज़्यादा टेंस होती है। तभी इथन आके बोलता है, Riddhi तुम इतनी टेंशन क्यों ले रही हो, सब ठीक हो जाएगा। तो Riddhi कहती है नहीं, बात टेंशन की नहीं है, अ, वो थोड़ी बच्ची है तो उसको, उसके लिए थोड़ा सा वरीडनेस होती है हमारे अंदर। तो वो कहते कोई बात नहीं है, वो जल्दी सही हो जाएगी, और वैसे भी कल हमारा कंपटीशन है तो आपको उस पर भी बहुत अच्छे से करना है। तो कहती कि हाँ कंपटीशन तो है, तो वो उतना मैटर नहीं करता है अभी फ़िलहाल, तो अभी kaira की हेल्थ मेरे लिए ज़्यादा मैटर करती है। तो कहती हम्म, अपनी बहन का ख्याल आप बहुत अच्छे से रखती हो Riddhi, मुझे अच्छा लगा ये जानकर। ऐसे ही इथन कह के वहाँ से खड़ा हो जाता है और मिया उसे बोलती है कि, अ, मिया बात करने आई रहती है इथन से और इथन को बोलती है कि, अ, मुझे कॉफ़ी पीनी है, तो क्या तुम मेरे लिए कॉफ़ी ले आओगे और हम सब के लिए भी। तो वो अपनी गर्लफ्रेंड को मना नहीं करता, कहता है नो नो या या ऑफ कोर्स मैं अभी लेकर आता हूँ कैंटीन से, तुम यहीं पर रुको। तो ये बोल के जो इथन है वो चला जाता है। अ, तभी Riddhi बोलती, बोलने ही वाली रहती कि वो मेरी गर्लफ्रेंड, वो मेरी सिस्टर नहीं, वो मेरी गर्लफ्रेंड है, पर उसको मौका ही नहीं मिलता है बताने के लिए। यहाँ से थोड़ी करीब 10 से 15 मिनट हो जाती है कि एथन आता है और सबके लिए कॉफ़ीज़ लेकर आता है और कॉफ़ी पीता है। तब वो देता है Riddhi को, तो Riddhi कहती है no I don't need it. तो वो कहती है कि पी लो, वेस्ट हो जाएगी, मैं आपके लिए भी लेकर आया हूँ। तो Riddhi जैसी ये देखती है तो वो ले लेती है। थोड़ी देर तक काफ़ी ये लोग, अ, बातें करते हैं एक दूसरे से, चीज़ें होती है, अ, इधर उधर का टाइम पास तो करना रहता है। जैसे ही डॉक्टर वहाँ से वापस आता है तो डॉक्टर बोलता है कि now she is well but she need a complete bed rest, तो आप इसको घर पे जाइए और कल सुबह तक वो ठीक हो ही जाएंगी किसी भी हालत में। तो ये कहते हैं कि ठीक है। फिर सब लोग क्या करते हैं, उठाते हैं और लेकर चले जाते हैं कायरा को। कायरा कैब बुक होती है, कैब लेके जाते हैं। तो जो मीरा आ, मीरा और इथन रहते हैं ये दूसरे कैब में रहते हैं, बाकी ये चारों एक कैब में चले जाते हैं। जब जाने के बाद सब वो रिसोर्ट और होटल में पहुंचते हैं तो वहाँ पर जो रश्मि है वो हेल्प करती है, रश्मि जिया कायरा को अंदर तक लाने में और फिर उसको सुला देते हैं। तब ये तीनों वहीं पे बैठे हुए रहते हैं। तभी रश्मि कहती है आज अगर एथन नहीं होता तो यार हम बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाले थे। तो जिया कहती है हाँ यार बहुत बड़ी मुसीबत में फंसते आज, क्योंकि ड्रग्स का यहाँ पे तो पता नहीं क्या रूल्स है क्या है, पैसे देकर भी बात ख़त्म होती है कि नहीं, केस वेस हो जाता तो। तो तभी Riddhi कहती है मैंने पहले ही कहा था कि पब वब में नहीं जाते, कायरा का कोई भरोसा नहीं है यार, कायरा बच्ची है वो कुछ भी हरकतें करती है। तो कहती है कि यार इस बार कायरा की तो जेन्युइनली गलती नहीं थी, जिया कहती है। तो कहती है कि रश्मि कहती है कि हाँ गलती तो नहीं थी बट भुगतना तो अपन सबको पड़ता ना। तो Riddhi कहती है कि बात वो नहीं है यार, मुझे डर लगता है कायरा का, क्योंकि कायरा एक छोटी सी बच्ची है, पहले तो वो लाइक दिस की अ, कि इधर उधर जाने के लिए वो बहुत चंचल होती है, तो मुझे ऐसा लगता है कि उसे ऐसी जगह पे लेकर नहीं जाना चाहिए कि जहाँ हम उसका ध्यान प्रॉपरली नहीं रख पाए। तो कहती है यार सॉरी शायद से मैंने ध्यान प्रॉपरली नहीं रखा था, बट मिया ने काफ़ी अच्छे से हेल्प करी है। तो कहती है कि हाँ मिया बहुत अच्छी है, Riddhi कहती है। और जिया कहती है कि यार पर उसने ना ऐसे you know मतलब वो सिचुएशन से भागी नहीं, अगर ये चीज़ थी, अगर वो नहीं बताती कि कौन सी चीज़ क्या है तो कैसे होता। तो कहती हाँ वो बात भी कई हद तक सही है। अच्छा Riddhi अ, हम लोग जाते हैं अपने रूम पर, तू आराम से रेस्ट कर ले, कल तेरा भी कंपटीशन है, ध्यान रख, जिया कहती है। तभी रश्मि कहती है कि ध्यान रखना अच्छे से अपना भी और प्रॉपरली सो जा, कल कंपटीशन है और वैसे भी कायरा को अब मॉर्निंग में ही होश आएगा, तो तू ध्यान रखना। तो कहती हाँ। तो यहाँ से ये लोग भी अपने रूम में चले जाते हैं और वहाँ पे वहाँ पे इथन और मिया रहते हैं, वो भी अपने रूम पर जाते हैं और काफ़ी एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है friends. If you like my story like share and subscribe. And sorry बीच बीच में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस हुई है मुझे अभी, अ, शायद मेरी हेल्थ ठीक नहीं है इसलिए मॉम बीच में आ जाती हैं और थोड़ा से डिस्टर्बेंस हुई है। So please avoid that. And if you like my story like share and subscribe. Thank you.